नमस्ते फ्रेंड्स, प्रस्तुत पुस्तक है हमारे प्रेरक स्वामी विवेकानंद। इसका संकलन और संपादन किया है प्रोफेसर बी एल चौधरी and डॉक्टर शंकर चौधरी। इसमें सेकंड चैप्टर है स्वामी विवेकानंद के जीवन के प्रेरक प्रसंग। प्रेरक प्रसंग में एक प्रसंग है लक्ष्य के प्रति समर्पण। दिसंबर अठारह के अंत में स्वामी विवेकानंद कन्याकुमारी पहुँचे। वहाँ वे सुप्रसिद्ध देवी कन्याकुमारी के मंदिर में गए और भावपूर्ण होकर देवी के समक्ष दंडवत किया। समुद्र के किनारे पर विचरण करते हुए उनकी अंत चेतना में ऐसा अनुभव हुआ कि माँ जगदम्बा उन्हें पुकार रही है। उन्होंने दूर समुद्र मध्य में स्थित श्री पादशिला की ओर श्रद्धा पूर्वक देखा। कहा जाता है कि यह वही शिला है जहाँ स्वयं पार्वती देवी ने खड़े रहकर तप किया था। स्वामी जी का भाव विभोर मन उसी शिला की ओर आकृष्ट हो रहा था। उनके मन में उस चट्टान तक पहुँचने की तीव्र ललक उठी। वहाँ जाने के लिए नाव उपलब्ध थी, किंतु संन्यासी विवेकानंद के पास नाविक को देने के लिए धन नहीं था। विशाल समुद्र में शार्क मछलियों जैसे अनेक हिंसक जलचर विचरण कर रहे थे, किंतु उन्होंने उस श्री पादशिला पर जाने का दृढ़ निश्चय कर लिया। उस समय वहाँ तक पहुँचना ही मानो उनका एकमात्र लक्ष्य हो गया था। हिंसक जलचरों की परवाह किए बिना वे समुद्र की ओर तेज़ी से आगे बढ़े और पानी में कूद गए। बहुत देर तक लगातार तैरकर आखिर वे उस शिला तक पहुँच गए और फिर वहीं बैठकर 25, 26, 27 दिसंबर अठारह को तीन दिन तीन रात गहन ध्यान किया। यहीं पर उन्हें भारत के पुनरुत्थान के ध्येय मार्ग की प्राप्ति हुई। Thanks for watching friends.